भी लगेगा कितना बढ़िया स्किन एकदम से हो गया।
इससे बढ़िया रिजल्ट
रिजल्ट कुछ और आ सकता है ये बता दो। पार्लर जाते हो सूट नहीं किया, नहीं सूट करता है लगाने का और उतारने का तरीका गलत है।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग अपना खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। देखिए विंटर चल रही है, सर्दियां चल रही हैं और सर्दियों में जो खाना पीना होता है ना वो काफी ज्यादा रिच होता है। गाजर का हलवा होता है, पिनिया होती है, गजक होती है, मतलब ऐसी चीजें होती है जो हमारी स्किन के ऊपर थोड़ा बहुत तो ऑयल देंगी ही, थोड़ा सा आपको फैटी भी कर देंगी। थोड़ा धूप में बैठिए, ये सब चीजें खाइए, ये हेल्दी चीजें होती है, ये नेचुरल चीजें होती हैं जो हमें हमारे शरीर को जरूर प्रोवाइड करनी चाहिए। साल में एक बार जो सीजन आता है ना, तो सीजनल फ्रूट, सीजनल सब्जी, सीजन का हमें यूज जरूर करना चाहिए। शुरू में मैंने जो क्लिपिंग लगाई है ये मैं इसलिए लगाती हूँ ताकि आपको पता चल सके कि कौन सी स्किन के लिए आज जो रेमेडी आई है वो यूज में आने वाली है। मान लीजिए आप अगर बहुत ज्यादा धूप पे बैठ रहे हैं या आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा टैनिंग हो गई है, चाहे धूप पे ना भी बैठने की वजह से, आप आना जाने की वजह से भी आपकी स्किन के ऊपर टैनिंग हो गई है, स्किन काना पड़ गया है, स्किन के ऊपर सांवलापन बहुत ज्यादा हो गया है, या फिर एट द सेम टाइम अगर आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा ड्राइनेस आ गई है, खुरदुरापन आ गया है, स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा खिंचावट आ गई है, सर आप अपनी स्किन का ठीक से केयर नहीं करते हैं। स्किन केयर कोई भी एक ऐसा फॉलो कर लीजिए जो आपकी स्किन को मुलायम रखे, सॉफ्ट रखे, आपकी स्किन के ऊपर जो आई हुई वो जो खिंचावट है, वो जो ड्राइनेस है उसको कवर अप कर सके, तो आप अपनी इन सर्दियों के खूब मजे ले सकते हैं बहुत आसानी से। बहुत छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जिसको कि अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आप अपनी स्किन के ऊपर ब्राइटनिंग भी चाहेंगे, आपकी स्किन के ऊपर आपका जो कालापन है, डेपोजिशन है वो भी खत्म होगा, स्किन की ड्राइनेस से भी आपको छुटकारा मिलेगा और स्किन बहुत ज्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। आज जो मैं रेमेडी लेके आई हूँ सारा का सारा सामान आपके घर में, आपके किचन में है, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेखा सिंह, मेरे चैनल का नाम है rekha Singh life और यहाँ मैं अपनी फैमिली के साथ शेयर कर चुकी हूँ इतनी सारी रेमेडीज जिसको करके मेरी फैमिली बहुत ज्यादा खुश है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो यहाँ पर आपको जो पीछे मेरे वॉल पे दिखाई दे रही है मेरी रेमेडीज, इनको करके मेरी फैमिली बहुत ज्यादा खुश है। अगर आप भी ट्राई करना चाहें तो प्लीज एक बार चैनल के ऊपर घूम के आइए, अपनी स्किन के अकॉर्डिंग, अपनी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग कोई एक ऐसा रेमेडी चूज करिए जिसको कि आप करें, उसका रिजल्ट आने के बाद में मेरे को आपने सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। मैं पहले आपको सब्सक्राइब नहीं बोलूंगी, सब्सक्राइब कर लीजिएगा तब जब आपको रेमेडी का रिजल्ट आए। लाइक भी तभी दीजिएगा जब आपको लगे कि उस रेमेडी ने आपके ऊपर अपना इफेक्ट दिया। शर्त यही होगी कि आपको उसको रेगुलर करना होगा, एटलीस्ट 10 दिन तक आपको रेमेडी को रेगुलर करना चाहिए ताकि उसका बेस्ट रिजल्ट आपको मिले। कोई कोई रेमेडीज होती है जो आपकी स्किन के ऊपर बहुत बढ़िया रिजल्ट फर्स्ट टाइम में दे देती है, लेकिन किसी किसी रेमेडी में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो प्लीज जाके चेकआउट जरूर करेगा अपने स्किन से रिलेटेड, अपनी प्रॉब्लम के रिलेटेड जो भी रेमेडी आपको लगानी है उसका रिजल्ट पाने के लिए थोड़ा सा कंटिन्यू हो जाएगा।
रेमेडी पसंद आ जाएगी, लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को अगर आपको यूजफुल लगता है तो, ठीक है जी। बेल आइकॉन के साथ में करेंगे तो आगे की जो रेमेडीज है, जो मेरी फ्यूचर रेमेडीज है ऑल वाले को, तो आपको उसका नोटिफिकेशन आपकी नोटिफिकेशन बेल में मिल जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। चलिए तीन स्टेप का है। फर्स्ट स्टेप में हम क्लींजिंग करेंगे, दूसरे स्टेप में हम अपने फेस के ऊपर पैक लगाएंगे और क्रीम करेंगे, और थर्ड स्टेप में मैं आपको नाइट क्रीम सजेस्ट करूंगी कौन सी क्रीम कौन सी स्किन के लिए अच्छी होती है। अगर आपकी स्किन ड्राई है या आपकी स्किन ऑयली है या, या फिर आपकी स्किन कॉम्बिनेशन वाली है, आपको क्या अपनी स्किन पे रात को लगा के सोना चाहिए जो आपकी स्किन के ऊपर बढ़िया वाला ग्लो दे। तो आज की रेमेडी का सबसे पहला जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है दही, दूध। सॉरी, दही याद आ जाता है बार बार क्योंकि दही मेरा फेवरेट है। दूध है, चाहे आप उबला हुआ लीजिए चाहे आप कच्चा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सर्दियां चल रही हैं और सर्दियों में हमारी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई हो जाती है। तो अगर आप उबला हुआ दूध भी लेंगे तो भी आपको वो काम करेगा, ठीक है। तो हमने कितना ले लिया है, दो से तीन चम्मच मैंने ये दूध लिया है, ठीक है। आपको करना क्या है, थोड़ा अगर एक्स्ट्रा भी दूध आ जाएगा तो चलेगा क्योंकि यही दूध हमारे नेक्स्ट स्टेप में काम में आने वाला है, ठीक है। पहले हम इस दूध को रेडी करेंगे और उसके बाद में हम मेन स्टेप करेंगे जो हमारी स्किन के अंदर जो जमी हुई मैल है, डेपोजिशन है, उसको किस तरह से हमें निकालना है वो आपको जरूर करना होगा। उसका तरीका मैं आपको अभी बता देती हूँ। तो पहले आप ले लीजिए दूध, और दूध में हमने मिलानी है जी कस्तूरी हल्दी। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है आप इसमें किचन वाली हल्दी मिला सकते हैं, बस ध्यान ये दीजिएगा कि उसमें कोई मिर्च मसाले वाली चम्मच ना लगी हो, ठीक है। तो मेरे पास क्योंकि अगर कस्तूरी हल्दी है तो हम इसको इसमें मिक्स कर लेते हैं, ठीक है। ये कस्तूरी हल्दी डालने के बाद में, मतलब हल्दी डालने के बाद में आपको क्या करना है, आपने इस दूध को रख देना है दो से तीन मिनट के लिए, ताकि अच्छे से ये उसका जितना भी इंग्रेडिएंट है सब मिक्स हो जाए, मतलब कि हल्दी उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए इस तरीके से इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। अब हल्दी क्या करेगी, अगर आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा पिंपल या एक्टिव एक्ने है तो उसमें जो बैक्टीरिया होता है उसके ऊपर ये काम करती है, क्योंकि एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है दही में। दूध में पाया जाता है लैक्टिक एसिड जो आपके कलर को ब्राइटन अप करेगा, साथ में आपकी स्किन को डीप क्लीन करेगा, आपके कलर टोन को इनहेंस करेगा, आपके टेक्सचर को इंप्रूव करेगा। दोस्तों एक बात यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो दही होता है या दूध होता है, अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा खुरदरी है, मतलब बहुत ज्यादा रफ हो गई है स्किन के ऊपर ना, पपड़ियां पपड़ियां से दिख रही है, आप बहुत लोग जो लोग इस चीज से रिलेट करेंगे मुझे बताएंगे जरूर प्लीज, कि जिनकी स्किन के ऊपर वो खुरदुरापन ज्यादा लगता है, जिनको लगता है कि स्किन बहुत ज्यादा रफ लग रही है, वो रफनेस क्या होती है, वो आपकी स्किन के ऊपर खुरदुरापन जो होता है ना, वो डेड स्किन होती है जो आपकी स्किन पे इकट्ठी हो जाती है। ड्राइनेस वाली जो स्किन होती है ना, पपड़ी होती है, वो इकट्ठी हो जाती है, ठीक है। तो अब उसको हटाने के लिए आपको कुछ ना कुछ अपनी स्किन केयर को फॉलो करना चाहिए, चाहे उसमें आप स्क्रब ले रहे हैं, फेशियल ले रहे हैं, अपनी स्किन के ऊपर ऐसा एक्सफोलिएटर यूज करिए जो आपकी स्किन के उस खुरदुरेपन को हटाए, ठीक है। आगे मैं आपको बताने वाली हूँ क्या करना है। तो ये देखिए ये दूध हो गया इस तरीके से। अब हम इसको दो मिनट के लिए रख देते हैं और तब तक मैं आपको बताती हूँ आपने क्या करना है, ठीक है। आपने लेना है एक ऐसा स्टीमर, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। ये मेरे पास तो मार्केट वाला स्टीमर है, अगर आपके पास मार्केट वाला स्टीमर नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको गर्म पानी करना है एक पतीले में और उसमें आपने एक टॉवल डिप करना है। मतलब बहुत ज्यादा भी गर्म मत कर लीजिएगा प्लीज, हल्का सा भी गर्म करेंगे चलेगा। आपने पानी गर्म करना है, उसमें उस टॉवल को डिप करना है और उससे अपने फेस को पोंछना है अच्छे से दो से तीन बार, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपके जो पोर्स के अंदर गंदगी होगी वो सारी की सारी निकल जाएगी और जब हम आगे के स्टेप करेंगे उसमें हमारी वो जो गंदगी है वो क्योंकि निकल चुकी होगी तो वहां की जो जगह खाली हुई है, मतलब जो हमारे पोर्स ओपन हो गए हैं उसके अंदर हमारी जो क्रीम है वो अच्छे से अपना काम कर पाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये गर्म हो गया है स्टीम। तो मैं पहले स्टीम ले लेती हूँ तीन से चार मिनट, मतलब आप जितनी देर आप ले सकते हैं, दो मिनट तीन मिनट जो भी आपको लेनी है आप स्टीम ले लीजिए। स्टीम लेने से आपकी स्किन के जो पोर्स है वो तो ओपन होते ही हैं, मैल गंदगी भी सारी हटती है, आपकी स्किन के ऊपर एक एक्स्ट्रा चमक आती है। स्टीम हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, ये हमारी स्किन पे एक एक्स्ट्रा शाइन देती है, चमक देती है हमारी स्किन को। जितनी भी डेपोजिशन होती है बहुत आसानी से स्टीम से निकल जाती है। तो मैं जरा स्टीम ले लेती हूँ, फिर मैं आपको मिलती हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। काफी लोग तो पॉजिटिव देते हैं, कुछ लोग बोलते हैं दी आप बहुत ज्यादा लंबा बोलते हो, इसको शॉर्ट में बता दो। तो जिनको शॉर्ट में चाहिए प्लीज मेरे शॉर्ट वीडियोस भी आप देख सकते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर है यार, वहां पर मैं छोटे करके बता देती हूँ ताकि क्विक क्विक आपको वीडियो देखने को समझ में आ जाए। लेकिन जिनको अच्छे से अंडरस्टैंड करना है उनको लंबे वीडियो जरूर देखने चाहिए, क्योंकि बीच बीच में मैं टिप्स एंड ट्रिक्स बहुत सारे बताती हूँ। ठीक है, जिनको शॉर्ट्स अच्छे लगते हैं उनके लिए भी ठीक है, कोई बात नहीं। तो मैं जरा स्टीम ले लेती हूँ, फिर मैं आपको मिलती हूँ। मैं वीडियो रोक नहीं रही हूँ, मैं कंटिन्यू कर रही हूँ, बिना कटे बिना कट के मैं वीडियो बना रही हूँ, तो प्लीज थोड़ा अगर लंबा हो जाए तो भी चलेगा, ठीक है। मैं पॉज कर रही हूँ। तो ये हो गया स्टीम लेके। अब हमें क्या करना है, हमें एक कॉटन का टुकड़ा ले लेना है, ठीक है जी। और ये जो दूध हमने यूज बनाया है, दूध और हल्दी, ये भी हमारा अच्छे से अभी मिक्स हो गया है। तो हमें क्या करना है, कॉटन का टुकड़ा लेना है और इसको अब हमें अपने फेस के ऊपर अच्छे से अप्लाई करना है, ठीक है जी। दूध अप्लाई करने के बहुत सारे फायदे होते हैं दोस्तों। अगर आप दूध को रेगुलर अपनी स्किन पे अप्लाई करते हैं, ये आपके कलर टोन को ब्राइटन अप करने में बहुत हेल्प करता है। बिलीव मी, आप मेरा पहले का वीडियो देख लीजिए जो स्टार्टिंग पे मैं बनाती थी, क्योंकि तब मैंने बनाने शुरू किए थे और मैं अपनी स्किन का उतना ज्यादा केयर तब नहीं करती थी, करती थी डीआईवाईज, लेकिन जैसे रेगुलर हम लोग अभी कोरोना के टाइम पे अपनी स्किन को लेके हो गए, मेरे पास भी खाली टाइम था बहुत सारा, बच्चे स्कूल नहीं जाते, घर पे ही थे, तो मैं अपनी डीआईवाईज को फिर रेगुलर करने लग गई थी। तो उसने मेरी स्किन के ऊपर अपना रिजल्ट भी अपना रेगुलर देना शुरू किया। पहले भी करती थी लेकिन बाद में मैं रेगुलर हो गई थी अपनी स्किन को लिए। ये देखिए इस तरीके से आपको इसको लगाना है, ठीक है जी। ये देखिए अच्छे से लगाइएगा, बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा। दूध हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक दो क्वेश्चन के आंसर दे दूं दूध से रिलेटेड ही। काफी लोग बोलते हैं हमें दूध नहीं सूट करता है, या काफी लोग बोलते हैं हम कच्चा दूध लें कि उबला हुआ दूध लें। देखिए अगर आप कच्चा दूध लेते हैं तो भी अच्छा है, उबला हुआ दूध लेते हैं तो उसमें मलाई हटा दिया कीजिए और उसको थोड़ा सा ठंडा कर लिया कीजिए, उसके बाद में उसको यूज कर सकते हैं आप, ठीक है जी। ऐसा कोई फंसी नहीं है कि भैया उबला हुआ ही लेना है। अब मान लो आपने दूध सुबह उबाल दिया, अब आप मेरी रेमेडी देख रहे हैं, अब आप क्या सोचेंगे, मार्केट भागेंगे लेने के लिए? नहीं ना। तो कच्चे दूध मतलब उबले हुए दूध को थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, बस हो गया।
और अब दूसरी बात, कच्चा दूध कौन सा लेना है? अगर दूध है तो कौन सा लेना है? पैकेट वाला भी ले सकता है, भैंस का भी ले सकता है, गाय का भी ले सकते हैं, किसी भी पैकेट का ले सकता है, फुल क्रीम हो, टोन हो, कोई भी हो, बस दूध होना चाहिए, इतना ही है। तो ये हो गया हमारा दूध, ये बच गया है, इसको आपने फेंकना नहीं है क्योंकि इसी में हमारी नेक्स्ट रेमेडी बनेगी। और इसको भी आपने धोना नहीं है, एज इट इज छोड़ना है, गीला ही छोड़ना है, क्योंकि इस गीले के ऊपर ही हमें अपनी दूसरी रेमेडी अभी तैयार करनी है। ठीक है जी, उसके लिए हमें क्या करना है, पहले इसमें से मैं कॉटन हटा देती हूँ। हमें इसमें ऐड करना है जी आटा। ठीक है जी, आटा हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएट करता है। हमारी स्किन की हमारी स्किन से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम के लिए आटा एकमात्र ऐसा उपाय है जो हर किसी के घर में हमेशा पाया जाता है। मेरी रेमेडीज में जो लेके आती हूँ ना, मैं ट्राई करती हूँ ऐसी रेमेडीज हो, ऐसा सामान हो जिसके लिए मार्केट ना जाना पड़े, क्योंकि मेरी बहुत सारी फैमिली मेंबर्स ऐसे हैं, मतलब मेरे जो rekha Singh life के जो फैमिली है मेरी, ये ऐसी है जो ऐसी ऐसी जगह में रहती है जहां पर उनको ऑनलाइन सामान नहीं मिलता है, बहुत सारा अगड़म शगड़म सामान तो बिल्कुल नहीं मिलता है। तो मैं ट्राई करती हूँ जितना ज्यादा सिंपल हो सके। तो ये हमने ले लिया एक चम्मच आटा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मेरी पावरफुल चीज जो कि हमेशा मैं आपको बोलती हूँ हमेशा होनी चाहिए आपके घर में, इसको ला के रखिए, बहुत ज्यादा जरूरी है स्किन के लिए। क्या है ये, ऐसी क्या चीज है जो हमारी स्किन के लिए अच्छी है? देखिए ये जो चीज है ना, ये आपकी स्किन के एक्सफोलिएशन में सबसे नंबर वन पे आती है। ये आपकी स्किन के ऊपर जमी हुई पुरानी से पुरानी मैल, पुरानी से पुरानी झाइयों के ऊपर ये बहुत बढ़िया काम करती है। स्किन के ऊपर अगर डेड स्किन बहुत ज्यादा इकट्ठी हो गई है, मतलब आप कुछ करते ही नहीं हो अपनी स्किन के ऊपर, कोई स्किन केयर फॉलो ही नहीं करते हो ना, तो भी आप इसको लगा लोगे, पहली बार में आपको रिजल्ट देगी। क्या है ये? ये है खांड। ये देखिए, जिन लोगों को नहीं पता या जो पहली बार मेरे वीडियो पे आए हैं, जो मेरे पहले के फैमिली मेंबर है उनको पता है खांड क्या होती है जी, अब तो पता है। ये इस तरह से दरदरी होती है, ये देखिए बिल्कुल भी टिक नहीं रही है ना हमारे हाथ पे, ये दरदरी होती है। ये प्योर देसी शुगर है, राशन की दुकान पे बहुत आसानी से मिल जाएगी। आप जाके उनको बोलेंगे खांड दे दो, बूरा दे दो, बहुत जगह पे इसका नाम बूरा है, बहुत जगह पे इसका नाम खांड है। हिंदी में इसको खांड बूरा बोलते हैं, प्योर देसी शुगर बोलते हैं। तो आप ये जाके आप किसी भी राशन की शॉप से ले सकते हैं। ठीक है, ये हमने ले लेनी है कितनी, ये हम लेंगे एक चम्मच, बड़ बढ़िया से लेनी है आपने, बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा प्लीज आपको इसको लेने में, क्योंकि आपकी स्किन के एक्सफोलिएशन में नंबर वन पे आती है। आपकी स्किन को इतना सॉफ्ट, इतना ज्यादा मुलायम कर देगी, आपके कलर टोन को ये जो आज का फेशियल है ना इतना ज्यादा ब्राइटन अप कर देगा दोस्तों कि आप भी सोचेंगे यार इतना सिंपल सिंपल चीजें हमारे घर में हमेशा से रही है, हम इन चीजों को खाते थे और हमें ये नहीं पता था ये हमारी स्किन के लिए इतनी ज्यादा अच्छी होने वाली है। तो ये देखिए इस तरीके से ये तैयार हो गया, ठीक है। इसके बाद जो मैं आपको क्रीम बताऊंगी वो आपको जरूर करनी है इसके बाद में, तो लास्ट तक देखिएगा वीडियो, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, बीच बीच में ही मैं उसके बारे में आपको बताती भी रहूंगी भी। मैं हाथ से लगा रही हूँ, अगर आप हाथ से कंफर्टेबल नहीं है आप ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं। फेस आपको थोड़ा सा गीला ही रखना है, अगर सूख गया है तो वापस से थोड़ा सा दूध अपनी स्किन के ऊपर लगा लीजिए, अपने फेस के ऊपर लगा लीजिए, ठीक है जी।
अब मैं यहाँ पर इस facial के बारे में ये भी बता दूं किस एज को ये सूट करेगा। देखिए ये हर स्किन टाइप के लिए है, जैसा कि मैं अपनी रेमेडीज में अक्सर अक्सर बताती हूँ, मैं ऐसा कोई पैक नहीं बताती हूँ, मैं ऐसा कोई facial नहीं बताती हूँ जो पर्टिकुलर किसी एक एज ग्रुप के लिए हो। ये हर एज के लिए है, बच्चे से लेके बूढ़े तक, आदमी औरत कोई भी जेंडर हो, जेंडर वाइज नहीं है। इवन मैं तो ये बोलती हूँ आदमी लोगों को स्किन की अपनी ज्यादा केयर करनी चाहिए, क्योंकि वो बाहर आते जाते हैं, स्किन उनकी बहुत ज्यादा हार्ड होती है, उनको तो इवन ज्यादा अपनी स्किन का केयर करना चाहिए। हम लेडीज लोग की स्किन तो सॉफ्ट होती है यार बहुत हद तक, आदमी लोग की स्किन बहुत हार्ड होती है। तो जो जो बीवियां, जो जो वाइफ, जो जो मम्मी लोग अपने मेरे DIYs को देख रहे हैं, प्लीज अपने बच्चों का केयर करिए, अपने लड़कों की केयर करिए या अपने हस्बैंड के फेस के ऊपर जरूर लगाइए मेरे DIYs को, क्योंकि ये उनकी स्किन के लिए भी है। बहुत सारे कमेंट आते हैं, जेंट्स लोगों के भी आते हैं कि मैम क्या हम ये आपकी रेमेडीज लगा सकते हैं? हाँ जी आप लगा सकते हैं, क्योंकि आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है यार। प्लीज मार्केट की चीजें लगाने से बेटर है कि आप घर की होम रेमेडीज बताइए, अपनी वाइफ लोगों को आप ये वीडियोस दिखाइए ताकि उनको पता चल सके। बहुत लोग होते हैं जिनकी वाइफ को यूट्यूब नहीं खोलना आता है, नहीं चलाना आता है, फोन ऐसा है, स्मार्टफोन नहीं यूज में करना आता है, तो उनके आदमी लोग अगर ये सब देख रहे हैं, प्लीज आप अपनी वाइफ को बताइए कि भाई ये DIY मेरे को बना के दे दो, मैं मेरे फेस के ऊपर लगा दूं, ठीक है जी। तो हमें क्या करना है, इसको एज इट इज छोड़ना है, क्योंकि इसमें जो हमने चीजें डाली है वो ऑलरेडी हमारी स्किन को बढ़िया से सॉफ्ट बना देंगी। जितनी भी डर्ट मेल पोल्यूशन होगा सब उसके साथ चिपक जाएगा, और जब हम इसको हटाएंगे तो सारी की सारी चीजें इसके साथ में हट जाएंगी और स्किन के ऊपर एक गजब का ग्लो आएगा। तो मैं अब आपको पॉज करके जा रही हूँ, स्टॉप नहीं कर रही हूँ, पॉज कर रही हूँ। मैं आपको मिलती हूँ 10 से 15 मिनट के बाद में। पूरी तरह से नहीं सुखाना है, प्लीज इस बात का ध्यान दीजिएगा। आटा है, पूरी तरह से नहीं सुखाना है, ज्यादा सुखाएंगे तो काफी लोगों को आटे को हटाते वक्त ना दिक्कत होती है, मतलब उनके बाल वाल खींचेंगे, फिर उनको थोड़े थोड़े से दाने आ जाएंगे, फिर वो सोचेंगे कि हमें सूट नहीं किया। नहीं, सूट करता है, लगाने का और उतारने का तरीका गलत होता है, ठीक है जी। तो आपको इसको पूरी तरह सुखाना नहीं है, 70 से 80% तक जब ये सूखेगा तब हम इसको हटाएंगे, वो भी गीला करके, ठीक है जी। ये देखिए मैं आपको पहले चम्मच से हटा के दिखाती हूँ कैसा लग रहा है। आपको भी लगेगा कितना बढ़िया स्किन एकदम से हो गया। इसको हटाने के बाद आपको अपनी स्किन के ऊपर भी यही लगेगा, इतना बढ़िया रिजल्ट कैसे आ जाता है। इतने बढ़िया बढ़िया DIYs हमारे घर में होते हैं, हमें पता नहीं होता। ये देखिए मैं चम्मच के साथ हटा रही हूँ सिर्फ, और मैं चम्मच के साथ इसलिए भी हटा रही हूँ क्योंकि मुझे पानी कम यूज करना है। देखिए मेरी फैमिली जो है ना पानी को सेव करने में बहुत बिलीव करती है, और मैं इस चीज के ऊपर बिलीव करती हूँ कि मेरी फैमिली मेरी बात मानती है, मुझे अच्छा लगता है। ये देखिए इस तरीके से आपको अपना फेस दिख रहा है, मेरे फेस के ऊपर आपको रिजल्ट दिख रहा होगा। मैंने पूरी तरह से अभी साफ नहीं किया, अब मैं गीले टॉवल के साथ आपके सामने ही इसको पोंछूंगी और आपको दिखाऊंगी कैसा लग रहा है। ये देखिए कितने बढ़िया सा रिजल्ट आता है। रेमेडीज को करने के बाद जब आपको सेटिस्फाइंग वाला रिजल्ट मिलता है ना, वाकई में बहुत अच्छा लगता है। देखिए तो ये देखिए क्या बढ़िया सा रिजल्ट आ गया है। मतलब इससे बढ़िया बढ़िया चीजें मिलती हैं क्या? आप मार्केट चले जाओ, इससे बढ़िया रिजल्ट कुछ और आ सकता है, ये बता दो। पार्लर जाते हो, पार्लर में इतने महंगे महंगे क्रीम्स लगा के आते हो, फेशियल्स करवा के आते हो, क्या आपको ये रिजल्ट मिलते हैं? नहीं मिलते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ वो क्रीम जो कि ऑयली स्किन वालों के लिए किस प्रकार से बनानी है और ड्राई स्किन वालों के लिए किस प्रकार से बनानी है। हमें लेना है एलोवेरा जेल, कोई भी ले लीजिए। मैं थोड़ा सा करके आपको दिखा रही हूँ, चम्मच के ऊपर ही बनाऊंगी। ये मैंने इतना सा एलोवेरा जेल लिया है, ठीक है। ये ऑयली स्किन वालों के लिए है, तो हमें इसमें डालना है रोज वाटर तीन से चार ड्रॉप्स, ठीक है जी। तीन से चार ड्रॉप आप इसमें डाल लीजिए अच्छे से। अरे मेरी चम्मच ही छोटी होगी, मैं हाथ पे कर लेती हूँ, ठीक है। इसमें आपने रोज वाटर मिलाना है और साथ में एलोवेरा मिलाना है। आपने इसके अलावा इसमें कुछ नहीं मिलाना है। अच्छे से इसको मिक्स करना है, ठीक है जी। ये एक आपकी ऐसी क्रीम तैयार है जिसको कि आपको रात को सोने से पहले लगाना है। अप्लाई करने से पहले इस तरह से आपको इसको गर्म कर लेना है अपनी हथेली को बढ़िया से, ताकि आपकी स्किन के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व कर जाए, ठीक है जी। ये हो गया। ये देखिए अब आपको इसको अप्लाई करना है। ऑयली स्किन वालों के लिए पहले बता रही हूँ, ठीक है। ये हो गया, आपको अच्छे से इसके साथ में मसाज करनी है। अब यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ ड्राई स्किन वालों के लिए। ये सेम जैसे कि मैंने बताया है आपको, एलोवेरा जेल लेना है, रोज वाटर लेना है और इसमें आपने यूज करना है आलमंड ऑयल। या तो आलमंड ऑयल आप ले लीजिए, ठीक है। आलमंड ऑयल नहीं है आप इसकी जगह पे ऑलिव ऑयल ले सकते हैं। ऑलिव ऑयल नहीं है आप इसकी जगह पे विटामिन ई ऑयल, ऑयल ले सकते हैं। विटामिन ई भी नहीं है तो कोकोनट ऑयल हर घर में पाया जाता है। कोकोनट ऑयल की दो से तीन ड्रॉप्स, मतलब हर ऑयल की दो से तीन ड्रॉप्स आपको लगानी है एक बार के लिए, ठीक है। एक बार के लिए आज, जैसे आज आपने करना है, आज के लिए मैं बता रही हूँ आपको। एक बार के ऑयल के लिए आपने लेना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल, थोड़ा सा रोज वाटर, साथ में कोई भी असेंशियल ऑयल आपको मिक्स करना है। पहले हथेली पे उसको लेके हथेली को गर्म करना है और फिर आपने करनी है जी मसाज, ठीक है। ये दो से तीन मिनट की अब आपको बढ़िया सी मसाज देनी है। ये आपको रोज रात को करके सोना है। अगर स्किन को बढ़िया से आप अपनी एज से कम दिखाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी एज से दस साल छोटे लगे, आप चाहते हैं आपकी स्किन के फाइन लाइंस wrinkles दूर हो, किसी भी प्रकार का कोई कालापन ना हो, तो आपको अपनी स्किन का केयर इसी प्रकार से करना होगा। ज्यादा टाइम नहीं लगता है, आप मुश्किल से दस से पंद्रह मिनट रोज के अपनी स्किन को दे दो। आप किसने मुझे देना है अपना प्यार, आपने करना है मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब। अगर पहली बार आए हैं तो वीडियो देख लीजिए, सेटिस्फाइड हो जाइए, उसके बाद में सब्सक्राइब कर लीजिए। व्लॉगिंग वीडियोस अगर पसंद करते हैं तो मेरा व्लॉग चैनल है rekha Singh life व्लॉग, वहां पर भी मैं अभी धीरे धीरे वीडियोस डाल रही हूँ। प्लीज वहां पर भी अपना थोड़ा सा प्यार दीजिए, थोड़ा सा सपोर्ट करिए। अगर पर्सनली जानना चाहते हैं तो वैसे तो कोई बात नहीं है, अगर जाएंगे अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
इसी प्रकार से ये करते रहिए और शेयर जरूर करेगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में, क्योंकि काफी लोग हैं जिनको नहीं पता है डीआईवाईज के फायदे क्या है और बिना किसी पैसे के अगर हम अपनी स्किन का केयर कर लेते हैं तो क्या फायदा है और क्या नुकसान है, सब उनको पता चल जाएगा। बस आपको क्या करना है, आपको इन डीआईवाईज को शेयर करना है अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में। मम्मी के साथ करो, चाची के साथ करो, मासियों के साथ करो, सासू माँ के साथ करो, ननंद है, भाभियां हैं, बतेरे लोग हैं यार, बहुत लोग हैं जिनके साथ आप इनको शेयर कर सकते हैं। अपने सोशल नेटवर्किंग साइट पर भी करिए। ठीक है जी, मिलते हैं ऐसे ही फिर से किसी बढ़िया से वीडियो में जहां शेयर करूंगी फिर से अच्छी सी remedy. Bye bye, take care. सर्दियां हैं, खूब मजा लीजिए। बाय।